हेलो फ्रेंड्स आज हम एक्टिव और बेसिव वाइस के कुछ रूल करने जा रहे हैं एक्टिव वाइस में बेसिक जो होता है वो सब्जेक्ट प्लस वर्व प्लस अब्जेक्ट होता है जब हम इसको एक्टिव वाइस में बनाते हैं तो क्या होता है जो अब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट बन जाता है और जो सब्जेक्ट है वो अब्जेक्ट बन जाता है और वर्व हो भी की थर्ड फोर्म बन जाती है जब हमारे पास rule जो first जब हमारे पास v1 प्लस rgs दिया हो तो subject से पहले इस जे मार का परियोग करते हैं ही राइट्स ए लेटर तो ही क्या है subject है राइट्स क्या है वीवन है और इसके साथ एस लगा है वो ए लेटर क्या है object है यह जो हमारा एक्टिवाइज है इसको जब हम passive voice में convert करेंगे तो ए लेटर यहां अगर वीवन लगी हो तो इस जे मार में से एक आएगा अब ए लेटर इज है ए लेटर क्या है singular है तो singular के साथ हमेशिया इज लगता है ए लेटर इज उसके बाद हमेशिया वी थ्री लगेगी रिटर बाइब हीम तो यह हमारा एक्टिव बाइस है और यह हमारा पेस्व बाइस रूल शेकिन अगर संटेंस में इज़े मार वाजवर अगर यह चीचे हमें संटेंस में पहले गिवन हो तो चैंज कैसे करेंगे इज़े मार वाजवर पलस जो है बींग लगेगा जैसे यह तो सिंपल है जैसे हमें इज़े मार पहले गिवन हो जैसे ही इज राइटिंग ए लेटर तो ए लेटर क्या है आगे आ जाएगा इज देखो इज लगा है तो इसके साथ क्या लग जाएगा बींग थर्ड फॉर्म क्या है रिटन बाइ ही या जो इसका अब जो हमारा क्या रूल अगर हमें सेंटेंस में हेज हेव हेड दिया हो उसके बाद क्या लगाना है हेज हेव हेड प्लस बींग जैसे ही हेज रिटन ए लेटर तो इसका कैसे बनेगा लेटर हेज बींग रिटन बाइ हिम रूल पोर अगर हमें विल शेल बाइ तैन कुल में माइट बुड दिया हो तो इनके साथ क्या लगेगा प्लस बी का युप्यों होगा जैसे हिए हि युए रॉइ रॉइ ए लेटर अलेटर will लगा है will be written by him हमने subject को change कैसे करना होता है जैसे ही का him आई का me you you they का them she का her आई आई